Hello everyone, welcome to the online session of Azad High School. आज हम करेंगे क्लाप्टर नमबर 26, जिसका नाम है होमोनियम्स. होमोनियम्स होता क्या है? होमोनियम्स वह वर्ड होते हैं, जो स्पैलिंग में तो सेम ही होते हैं, लिकिन उनके अलग-अलग मीनिंग निकलते हैं. एक मीनिंग होता है, जहां से लाइट आ रही हो, कि बहुत ब्राइट लाइट आ रही है, तेज प्रकाश आ रहा है. एक होता है लाई, लाई का मतलब होता है लेटना, बैठना और दूसरा होता है जूट बोलना. फैन, आपको पता है जो उपर पंखा चलता है, पंखा होता है फैन, और दूसरा फैन हम किसको बोलते हैं, जो हमारा बहुत बड़ा फैन है, लाइक अडमाइडर है हमारा, ठीक है, तो यह जो वर्ड्स आपको दिये हुए हैं, यह क्या है, बोलने में तो सेम वर्ड है, करते हैं अपनी पहले exercise A fill in the blanks in each sentence pair using suitable homonyms number 1 I have two sets of crayons number B the sun sets in the west हमने ऐसा ही word use करना है जो दोनों में fit बाथे तो वो क्या था? sets number 2 A what kind of creatures are arkinids number B be kind to animals यहाँ पे kind के दो meaning आ रहे हैं एक kind हो गया कि किस प्रकार का है ठीक है उसने पूछा कि arkinid किस प्रकार के creature होते हैं और दूसरे kind में क्या बताया उसने कि हमें दूसरों के पती दयालू होना चाहिए right number 3 will a matchbox sink in water B keep the plates for washing in the sink उपर वाले में sink का मतलब है डूबना और नीचे वाले में sink का मतलब वो जगा होती है जहाँ पे आप अपने बरतन साफ करते हैं number 4 the ring finger is between the little finger and the middle finger B I heard the phone ring at midnight पहले वाले में आपको ring finger के बारे में बताया गया आपकी वह उंगली जिसमें आप अंगूठी पहनते हैं जिसको ring finger का जाते हैं और दूसरे में ring करना मतलब फोन की घंटी बजना number 5 the solution of these two chemicals is used as a pesticide B part में is there a solution to the problem of poverty पहला वाला solution क्या है किसी दो चीजों का mixture उसको solution बोलते हैं और दूसरा solution आपको दिया है कि किसी समस्या का समाधान निकालना ठीक है number 6 can you play some music please और B में how long do you play after school in the evening तो यहाँ पर दो मेनिंग है play का play का होता है कोई चीज चलाना और दूसरा play का मतलब होता है खेलना number 7 my bag is heavy but yours is light B the little bulb doesn't give enough light to read पहले वाले में light का मीनिंग क्या था हलका और दूसरे वाले में light का मीनिंग है प्रकाश देना number 8 मीना कैरीज हर टेड़ी बेर वेरेवर शी गोज B पार्ट में है this table cannot bear the weight of that box अब यहाँ पर बीर दिया फर्स्ट वाला तो टेड़ी बेर मतलब की भालू और दूसरे वाले में बीर का मतलब होता है सहना कि वो टेबल नहीं सह पा रहा है उस box का weight तो बीर का मतलब एक होता है भालू और दूसरा है सहन करना number 9 we left the playground at 7 o'clock last evening B पार्ट में look left and right before crossing the road first sentence में left का मतलब की चले जाना और दूसरे में left का मतलब direction से है कौन सी? left hand side number 10 there is an object inside the pipe blocking the flow of water B part we must object to the closing of the park first sentence में object का मतलब क्या है कोई चीज और second sentence में object का मतलब है कि उसके ओपर रोक लगाना objection देना कोई चीज जो आपको पसंद नहीं है ठीक है? next है B part guess the word from each pair of clues अब दोनों में आपको clues दी होए हैं उनके लिए हमने कोई एक शब्द जो है वो guess करना है number 1 this little round thing tells us the time look at something closely अब वो time भी दिखाता है और किसी चीज को एकदम closely देखने को भी वो शब्द आता है तो वो क्या होगा? watch number 2 we hit a ball with it a black flying creature that comes out at night तो इसका क्या होगा? bat number 3 MS Dhoni plays this game a chirping insect like a grasshopper तो इसको बोलते हैं cricket cricket game भी होता है और cricket होता है एक कीडा होता है छोटा सा जो grasshopper की तरह दिखता है उसको भी cricket बोलते है number 4 a flat surface a vehicle that flies in the air तो उसको क्या बोलते हैं? plane plane मतलब aeroplane को shot में plane भी बोलते हैं और जो flat surface होता है उसको भी क्या रहते हैं? plane number 5 a rectangular or square container to hit rectangular or square container को क्या बोलते हैं? box और box करना मतलब क्या होता है? किसी को मारना भी number 6 a written message और दूसरा the alphabet is made up of this written message लिखते हम क्या है? letter और alphabet को भी letter ही बोलते हैं number 7 correct opposite to left यह क्या होगा? right number 8 similar to to be fond of इसके लिए क्या होता है? like करना like का मतलब किसी को पसंद करना और like का दूसरा मतलब होता है same same कि यह दोनो एक जैसे दिखते हैं तो वो भी like होता है तो 8 का अंसर है like number 9 kind write using the keypad तो keypad में हम क्या करते है type करते है तो इसका आएगा type number 10 go away a holiday from work work से holiday लेना या किसी को कहना चले जाओ तो उसके लिए हम क्या शब्द का प्रियोग करते है leave ठीक है? leave का मतलब क्या होता है जाओ और दूसरा मतलब होता है छुट्टी लेना thank you very much and have a nice day